Hey friends, welcome back to my channel Sense Friend. आज के वीडियो में मैं Airtel Xstream Fiber के 999 रुपये वाले प्लान के बारे में बताऊंगा और साथ में एयरटेल एक्सट्रीम के Nokia router के बारे में बताऊंगा। अब बात करते हैं एयरटेल फाइबर के 999 रुपये वाले प्लान के बारे में। एयरटेल का बेस्ट सेलर प्लान, जिसका मंथली रेंटल है 999 रुपये विदाउट GST। इस प्लान का नाम है एंटरटेनमेंट प्लान। अनलिमिटेड इंटरनेट है इसमें, अप टू 200 Mbps तक की स्पीड मिल जाएगी और लोकल और STD calls unlimited है, किसी भी नेटवर्क पे आप कॉल कर सकते हैं फ्री में। और इसमें कुछ एयरटेल thanks benefit भी इंक्लूडेड हैं, जैसे कि आपको अमेजोन प्राइम का एक्सेस मिलेगा, Disney plus Hotstar, Extreme premium pack मिल जाएगा, VIP service मिलेगी, अपोलो 24x7 का एक्सेस होगा, विंक म्यूज़िक प्रीमियम का एक्सेस होगा। इसमें ये सारी चीज़ें आपको इसमें दी जा रही हैं। और ये जितने भी OTT benefits हैं, आप इनको एयरटेल thanks mobile app से भी क्लेम कर सकते हैं। ये Airtel Xstream Fiber के वाईफाई राउटर का, और ये है नोकिया का वाईफाई राउटर। तो एयरटेल वाले अलग अलग कंपनीज़ के राउटर प्रोवाइड करते रहते हैं, जैसे पहले हुआई का था, अब नोकिया का है, एक और था शायद ROHS का, ड्रैगन पाथ। तो इसके फीचर्स को हम एक बार देख लेते हैं, इसमें क्या क्या अवेलेबल है। और ये जैसा कि आप देख रहे हैं, दो एंटेनाज लगे हैं इसमें। तो एंटेनाज की मदद से रेंज काफ़ी दूर दूर तक जाती है पूरे घर में, तो ये बेनिफिट होता है एंटेनाज का। तो इसको हम इस तरीके से स्टैंड बना हुआ है, वॉल में भी माउंट कर सकते हैं या फिर इस तरीके से किसी सरफेस पे रख सकते हैं स्टैंड करके। तो इसके बैक साइड में पहले हम देख लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे लिखा है, ब्रांडिंग हो रखी है Nokia, assembled in Vietnam, Vietnam में असेंबल्ड हुआ है ये। Class 1 laser product, danger, invisible laser radiation when open, okay. और ये है फिर avoid direct exposure to beam. और यहाँ पे इसके मैन्युफैक्चर डेट ईयर मेंशन कर रखा है इन्होंने। तो यहाँ पे इसके फाइबर की कनेक्शन हो रखी है। तो यहाँ पे USB का ऑप्शन है, USB port बना हुआ है। तो USB port की मदद से हम, जैसे हम अपना पेन ड्राइव इसमें हम अटैच करते हैं, उसमें गाने हो या सॉन्ग्स हो या कोई भी फाइल्स हो, वो जिस डिवाइस से कनेक्टेड है, PC, laptop या फिर स्मार्टफोन से, तो जो डेटा पेन ड्राइव में आप यहाँ पे अटैच करेंगे वो डेटा वहाँ कनेक्टेड डिवाइस में शो होगा। तो ये बेनिफिट होता है USB का, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। ये टेल 1 लिखा हुआ है, तो टेलीफोन के लिए है। यहाँ पे टेलीफोन का वायर, अगर लैंडलाइन आप लगवाना चाहते हैं तो लैंडलाइन लगवाना चाहते हैं तो लैंडलाइन के लिए वायर लगा देंगे यहाँ पे, और लैंडलाइन आपका एक्टिवेट हो जाएगा। टेल 2 के लिए लेकिन यहाँ पे पैक्ड है, तो यहाँ पे ओपन नहीं किया हुआ है, बंद है ये। ये चार पोर्ट्स हो गए, LAN 1, LAN 2, LAN 3, LAN 4। तो लोकल एरिया नेटवर्क, लैन का मतलब हुआ। अगर लैन वायर आप यूज़ करेंगे अपने PC में या लैपटॉप में इंटरनेट यूज़ करने के लिए, तो स्पीड बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। उसके बाद है पावर कॉर्ड लगा हुआ है यहाँ पे, पावर ऑन रहता है ये हमेशा। उसके बाद है WPS। तो WPS का बटन यहाँ पे दे रखा है। तो WPS का मतलब हो गया वाईफाई प्रोटेक्टेड सर्विसेज। तो राउटर में WPS बटन ऑन करने से जो भी डिवाइस इसके आसपास होगा वो ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा इस राउटर से, इसके नेटवर्क से। तो इसमें कोई पासवर्ड डालने की ज़रूरत नहीं होती, ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाता है। तो इसमें इसका एक डिसएडवांटेज भी होता है कि आस पड़ोस के डिवाइस भी अगर इस राउटर के रेंज में आते हैं तो ऑटोमेटिकली वो भी कनेक्ट हो जाएंगे, जो कि सही नहीं होता। उसके बाद है WLAN का बटन। तो WLAN का मतलब हुआ वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क। तो ये एक वायरलेस डिस्ट्रीब्यूशन मेथड होता है दो और दो से ज़्यादा डिवाइसेस के लिए। तो WLAN use करता है high frequency radio waves. WLAN users को अलाउ करता है मूव करने में अपने कवरेज एरिया में, जैसे कि घर पे या स्मॉल ऑफिसेस में अगर आसपास आप घूमते हैं, WLAN का फ़ायदा वहाँ होता है, आप मूव कर सकते हैं, ये नहीं कि आपको एक ही जगह बैठे रहना है नेटवर्क के लिए। और नेक्स्ट बटन है रीसेट का। तो आप ये मॉडम, ये राउटर कभी भी रीसेट कर सकते हैं। आपको लगा कि ये सही तरह काम नहीं कर रहा तो आप एक बार रीसेट कर लेंगे तो काम करना अच्छा शुरू कर देगा। और यहाँ पे LED के लिए LED on off रखना है, ये इसलिए बटन दे रखा है। और यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन है, अगर इसको ऑफ कर देंगे तो राउटर बंद रहेगा, ऑन कर देंगे तो राउटर ऑन रहेगा। जब भी आप Airtel Xstream Fiber का प्लान लेते हैं तो आपको लैंडलाइन कभी नहीं साथ में देते, आपको अलग से परचेज़ करना पड़ेगा। अब इसके फ्रंट में हम देख लेते हैं जो भी फीचर्स है, मैं वो आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे ये पावर की LED on रहती है। अगर ये राउटर ऑन है, अगर राउटर आप ऑन करते हैं तो ये पावर बटन ऑन हो जाएगा, पावर लाइट ऑन हो जाएगी अपने आप। इसका मतलब राउटर एक्टिवेट हो चुका है। लिंक का मतलब एग्जैक्टली मुझे पता नहीं अभी, अगर आपको पता हो तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, मुझे भी एटलीस्ट आइडिया हो जाएगा लिंक होता किस लिए इसमें। उसके बाद AUTH। AUTH का मतलब हो गया ऑथेंटिकेशन। पहला स्टेप ऑथेंटिकेशन होता है, ये वैलिडेट करता है यूज़र्स के नेम और पासवर्ड को। उसके बाद सेकंड स्टेप होता है ऑथराइजेशन का। और उसके बाद है LAN 1। अगर आप लैन पोर्ट, 4 लैन आपको पीछे लैन पोर्ट मैंने आपको दिखाए थे, तो LAN 1 में आप वायर कनेक्ट करते हैं लैपटॉप PC से, तो ये लाइट ऑन हो जाएगी यहाँ पे। LAN 2 पे करेंगे तो LAN 2 की लाइट ऑन हो जाएगी, LAN 3 पे करेंगे तो LAN 3 की लाइट ऑन हो जाएगी, और उसके बाद LAN 4 पे करेंगे तो LAN 4 की लाइट ऑन हो जाएगी। उसके बाद है WPS। अगर आप WPS activate करते हैं पीछे बटन से तो लाइट ऑन हो जाएगी यहाँ पे। उसके बाद है WLAN 2.4 GHz, WLAN 5 GHz। तो यहाँ पे दोनों में लाइट ऑन या ब्लिंक हो रही है। इसका मतलब ये है कि दोनों स्पीड यहाँ पे अवेलेबल हैं। 2.4 GHz speed भी आ रही है और 5G speed भी आ रही है यहाँ पे। इसका मतलब ये हुआ कि ये router Airtel Xstream Fiber 2.4 GHz और 5 GHz में 2.4G और 5G दोनों को सपोर्ट कर रही है। उसके बाद है टेल 1 एंड टेल 2। तो टेल 1 की लाइट तब ऑन होगी जब आप टेलीफोन इसमें लैंडलाइन कनेक्ट करेंगे, तब ये लाइट ऑन होगी, अदरवाइज़ नहीं। उसके बाद है VoIP। तो VoIP का फुल फॉर्म हुआ वॉइस ओवर IP modem. तो ये option internet based voice service को कनेक्ट करता है यूज़र्स टेलीफोन में। उसके बाद अगर इंटरनेट एक्टिवेट है तो इंटरनेट की लाइट ऑन रहेगी, जैसा कि आप अभी देख रहे हैं।
अगर आप USB पीछे कनेक्ट करते हैं, USB port में USB लगाते हैं, पेन ड्राइव वगैरह लगाते हैं आप, तब यहाँ पे लाइट ऑन हो जाएगी, अदरवाइज़ लाइट बंद रहेगी। तो ये फीचर्स हैं इस नोकिया राउटर में। तो आप भी अगर Airtel Xstream Fiber connection लगवाते हैं तो आपको ये ज़रूरी नहीं है कि नोकिया का ही मिले या ZTE का मिल जाए या फिर ड्रैगन पाथ का मिले। जो भी राउटर्स अवेलेबल होंगे टेक्नीशियन के पास वो वही लगाते हैं। ये थी डिटेल्स Airtel Xstream Fiber के 999 रुपये वाले प्लान के बारे में और साथ में एयरटेल एक्सट्रीम के नोकिया राउटर। ओके फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही साथ फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकॉन हिट कर दें for latest notification of my videos. इसके रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उनके आंसर कर दूंगा। जल्दी मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।